आशीश के साथ वेवाहिक बंधन में बंधने के बाद शोभा मायके से रोते बिलकते विदा होकर ससुराल की देहरी पर खड़ी थी कभी घूगट के ओड से आशीश को देखती तो कभी दरवाजे के अंदर देखने की कोशिश कर रही थी अंदर से कुछ आवाजों को सुनने के सिवा वो कुछ भी समझ नहीं पा रही थी उसे ये तो पता था कि आशीश की मा नहीं है यानि वो सास बिना ससुराल में जाने वाली है काफी देर के बाद भी कोई ग्रह प्रवेश के लिए नहीं आया तो उसने आशीश की तरफ आशा भरी नजरों से देखा क्योंकि वो खुद भी काफी ठकान महसूस कर रही थी आशीश ने शायद शोभा की नजरों की भाशा पर ली थी वो अपनी छोटी बेहन को बुला कर लाया और उसके कान में कुछ कहा थोड़ी देर में बेहन कुछ औरतों को साथ लेकर आई और शोभा का ग्रह प्रवेश करवाया आगे भी कुछ रिसमें हुई इन सब के बीच शोभा तो ये समझ ही गई कि सास बिना ससुराल का मतलब है बवाल धीरे धीरे सारे रिष्टेदार चले गए कोई अपनापन दिखाता तो कोई बेगानापन सब अपने अपने तरीके से अपना और दूसरों का परिचे दे रहे थे शोभा कभी इनकी तो कभी उनकी बाते सुनकर परेशान सी हो रही थी लेकिन धीरे धीरे ससुर, पती और दो छोटी नंदों के साथ शोभा अपनी ग्रहस्थी की गाड़ी को रास्ते पर लाने का प्रयास करने लगी पती का प्यार, ससुर का दुलार और छोटी नंद का स्नेह शोभा को कब अलहर लड़की से जिम्मेदार ग्रिहनी बना दिया, वो खुद भी नहीं समझ पा रही थी पर इन सब चीजों के बीच उसके दिल में एक चीज की कसक रहा करती थी कि उसकी भी सास होती शादी के समय सारी सहेलिया उसे काफी किस्मत वाला मानती थी कि चलो ससुराल में सास की किच किच नहीं रहेगी पर सच्चाई तो ये है कि जिस घर में सास ना हो उस घर में आने वाले सारे लोग सास ही बनने की कोशिश करते हैं शोभा भी इस बात को समझती थी तभी तो दिल ही दिल में फैसला कर चुकी थी कि वो अपनी बेटियों की शादी सास बिना ससुराल में नहीं करेगी दोस्तों कुछ रिष्टे नमक जैसे होते हैं सास का भी रिष्टा कुछ इसी तरह का है ससुराल का हर सुक बिन सास के फीका ही स्वाद देता है ये कहावत भी सही है कि सास गले की फास होती है जो ना निली जाती ना उगली जाती है पर इनका रिष्टा काफी खास होता है